हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। पिछली क्लास में हमने समय सारणी की अवधारणा के बारे में पढ़ा था और आज की क्लास में हम पढ़ेंगे समय सारणी के महत्व और उसकी आवश्यकता के बारे में। स्कूल समय सारणी स्कूल के प्रशासन के हृदय की प्रक्रिया है। यह स्कूल के नियमित एवं सफल संचालन की पहली आवश्यकता है। शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावशाली एवं उपयोगी बनाने के लिए स्कूल में अध्यापकों तथा विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार उचित समय सारणी का निर्माण करना अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, अगर शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना है, उपयोगी बनाना है, तो उसके लिए अध्यापकों तथा विद्यार्थियों की आवश्यकता अनुसार उचित समय सारणी का निर्माण करना आवश्यक होता है। अगर शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना है। इसे स्कूल का दर्पण कहा जाता है। किसे? समय सारणी को स्कूल का दर्पण कहा जाता है। जिस प्रकार दर्पण चेहरे की सुंदरता तथा असुंदरता को दिखाता है, उसी प्रकार समय सारणी के माध्यम से स्कूल की विशेषताओं तथा कमजोरियों को देखा जा सकता है। समय सारणी के कई लाभ हैं, जिनमें जिनमें से मुख्य निम्नलिखित हैं। तो हमने क्या पढ़ा समय सारणी के बारे में कि स्कूल समय सारणी जो है वो स्कूल के प्रशासन के हृदय की प्रक्रिया है। यह स्कूल के नियमित एवं सफल संचालन की पहली आवश्यकता है। इसके अनुसार इसके द्वारा क्या होता है, स्कूल के जो कार्य होते हैं वो नियमित ढंग से होते हैं। ठीक है, विद्यार्थियों और अध्यापकों के आवश्यकता अनुसार समय सारणी का निर्माण करना आवश्यक होता है और समय सारणी को क्या कहते हैं, स्कूल का दर्पण कहा जाता है। इसकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला क्या है, स्कूल की दूसरी घड़ी। समय सारणी को स्कूल की दूसरी घड़ी कहा जाता है। इससे पता चल जाता है कि कौन सी कक्षा किस कमरे में किस अध्यापक से कौन सा विषय पढ़ रही है। नेक्स्ट है, व्यवस्थित कार्य को निश्चित बनाता है। स्कूल समय सारणी स्कूल के व्यवस्थित एवं कुशल कार्य को सुनिश्चित बनाता है। इससे अध्यापकों और विद्यार्थियों को अपने काम का पहले से ही पता रहता है, क्योंकि वो पूर्व योजना होती है, पूर्व नियोजित योजना होती है। ठीक है, इससे इससे क्या होता है, इसमें पहले से ही सब कुछ चार्ट के रूप में बना होता है। ठीक है, तो जो अध्यापक होते हैं और विद्यार्थी होते हैं उनको पहले से ही अपने काम का पता चल जाता है। इससे अध्यापकों को अपना काम अपना काम पूर्व नियोजित करने में सहायता मिलती है। वे अपनी कक्षा में तैयारी करके आते हैं। विद्यार्थियों को पहले ही पता होता है कि किस पीरियड में कौन सा विषय किस अध्यापक से पढ़ना है। इससे अध्यापकों तथा विद्यार्थियों में विधिपूर्ण काम करने की आदत का विकास होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, प्रबल तथा अनुपात को सुनिश्चित बनाता है। समय सारणी में सभी विषयों तथा क्रियाओं के लिए उचित समय रखा गया है। स्कूल के महत्वपूर्ण तत्वों पर अधिक बल दिया जाता है। कठिन और महत्वपूर्ण विषयों की ओर ध्यान दिया जाता है, जैसे अंग्रेजी और गणित के लिए अंग्रेजी और गणित के लिए हिंदी, सामाजिक, शिल्प आदि की अपेक्षा अधिक पीरियड रखे जाते हैं। विद्यार्थियों के सर्वतोन्मुखी विकास के लिए पाठ्य सहायक क्रियाओं के लिए भी उचित समय निर्धारित किया जाता है।
नेक्स्ट क्या है? कार्यभार के उचित विभाजन को सुनिश्चित बनाता है। अच्छे समय सारणी अध्यापकों में कार्यभार के उचित विभाजन को सुनिश्चित बनाती है। समय सारणी पर एक दृष्टि डालकर ही मुख्य अध्यापक जान सकता है कि कौन सा अध्यापक कौन सा विषय पढ़ाता है, क्योंकि समय सारणी में यह मेंशन होता है कि किस अध्यापक को कौन सा विषय पढ़ाना है और कौन से पीरियड में पढ़ाना है और उसे सप्ताह में कितने पीरियड पढ़ाने हैं। इससे उसे अध्यापकों के कार्यभार को संतुलित रखने में सहायता मिलती है। नेक्स्ट क्या है? आवश्यकताओं को पूरा करता है। अच्छे समय सारणी विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार स्कूल को संगठित करने में सहायता प्रदान करती है। समय सारणी बनाते समय मनोवैज्ञानिक तत्वों जैसे रुचि, विविधता, थकावट, शरीर और मन की ताजगी की ओर विशेष ध्यान दिया जाता है। मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं की पूर्ति के कारण विद्यार्थियों के लिए स्कूल एक सुखद स्थान बन जाता है। नेक्स्ट क्या है? अच्छी आदतों का विकास करता है। अच्छी समय सारणी विद्यार्थियों और अध्यापकों में कई अच्छी आदतों के विकास में सहायता प्रदान करता है। व्यवस्था, नियमितता, समय पालन, लक्ष्य के प्रति स्थिरता आदि। इससे उत्तरदायित्व की भावना का भी विकास होता है। कर्तव्य परायणता तथा कर्मठता का भी विकास होता है। नेक्स्ट क्या है? अनुशासन को विकसित करता है। अच्छी समय सारणी स्कूल अनुशासन के उचित विकास में सहायता प्रदान करती है। यह अध्यापकों और विद्यार्थियों को व्यस्त रखती है और व्यस्तता, अनुशासनहीनता पर नियंत्रण रखती है। खाली दिमाग ही शैतान का घर होता है। अच्छी समय सारणी विद्यार्थियों की अतिरिक्त शक्ति को उपयोगी कार्यों में लगाए रखती है, जिसके परिणाम स्वरूप विरोधात्मक बातों की ओर उनका ध्यान नहीं जाता है। नेक्स्ट क्या है? स्कूल के लक्ष्यों की पूर्ति को सुनिश्चित बनाता है। स्कूल की समय सारणी स्कूल के लक्ष्यों की पूर्ति के लिए महत्वपूर्ण स्थान है। यदि स्कूल का लक्ष्य किसी विशेष धर्म या आदर्श का प्रचार करना है तो यह समय सारणी के माध्यम से ही संभव हो सकता है। नेक्स्ट क्या है? स्कूल के दर्शन को प्रतिबिंबित करता है। स्कूल की समय सारणी स्कूल के उद्देश्यों और आदर्शों को प्रतिबिंबित करती है। इससे ज्ञात होता है कि स्कूल पाठ्य सहायक क्रियाओं को प्रोत्साहित करता है या नहीं, कोई धार्मिक या नैतिक शिक्षा प्रदान करता है या नहीं। अतः इसे स्कूल कार्यक्रम का दर्पण कहा जाता है। यह स्कूल के जीवन और दर्शन को प्रतिबिंबित करता है। नेक्स्ट क्या है? समायोजन को सुनिश्चित बनाता है। अच्छी समय सारणी विद्यार्थियों की शक्ति एवं योग्यताओं के अनुकूल काम करने की व्यवस्था करती है। इससे स्कूल कार्य के साथ विद्यार्थियों का उचित समायोजन संभव हो सकता है। स्कूल के समय सारणी को स्कूल की शैक्षिक एवं पाठ्य सहायक क्रियाओं की केंद्रीय धुरी कहा जाता है। यह स्कूल के नियमित कार्य संचालन, समय और शक्ति के अपव्यय को रोकना, सभी क्रियाओं को उचित समय प्रदान करने, अध्यापकों में बराबर कार्य वितरण करने, विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने, अच्छी आदतों के विकास, स्कूल अनुशासन के विकास, स्कूल लक्ष्यों की प्राप्ति, विद्यार्थियों के समायोजन को सुनिश्चित करने के पालन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ठीक है, तो आज क्लास में हमने क्या पढ़ा? आज क्लास में हमने समय सारणी के महत्व को पढ़ा और उसकी आवश्यकता के बारे में पढ़ा।
नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बीएड एंड सीटेट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। PDF के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।